अस्सलाम ओलेवन आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट कड़ी फटा फट से बनाने वाले हैं जबके कड़ी बहुत देर में बनती है आज हम आपको बहुत जल्दी से बनने वाली बता रहे हैं हमारे पास एक किलो दही है घर की जम्मी हुई भी ले सकते हैं आज हमने मार्केट से लिए है वन टीस्पून प्यास का पेश्ट डाल देते हैं वन टीस्पून जिंजर पेश्ट और वन टीस्पून हमने इसमें गार्लिक पेश्ट डाल दिया है और 1 tablespoon हम इसके अंदर डाल देते हैं, ये red chili powder और हम डालते हैं इसके अंदर ये 2 tablespoon healthy powder और इसके अंदर जाने वाला है 100 gram besan और जितना हमारी दही है उतना ही हम इसके अंदर 1 kg ही हम पानी लेंगे 100 गिराम हमने बेसन डाल दिया है इसके अंदर हम इसके अंदर अभी थोड़ा पानी डालते हैं ताके यह अच्छे से फिट जाया और हम इसकी quantity को डबल करेंगे दही के साथ और इसको फैरते हैं फटाफट इसके साथ-साथ हम आपको ये भी दिखा देते हैं हम बनाने वाले ह दिखाएंगे एक हमने मीडियम साइज की प्याजली यह वो डाल देते हैं तो वन टीस्पून् रेड़ चिली पावडर डाल देते हैं वन टीस्पून ही हम इसके अंदर हल्दी पावडर डाल देते हैं दो चुटकी हम इसके अंदर खाने का सोडर डाल देते हैं और इसके अंदर जायके के मताबिक कह दे या फिर《12 tolerance पॉन अंदर दालेंगे नमक और हम इसमें थोड़की अप्टिन लुए थोड़ा सा पाने डालेंगे पहले फैंटेंगे जब यह अच्छे फिट जाएगा फिर देखेंगे कंसिस्टेंसी थोड़ी थिखी होनी चाहिए तो इसको तियार कर लेते हैं बेसन को बहुत अच्छे से फैटना जरूरी है इसके अंदर एक भी लम्स नहीं होना चाहिए इस तरीके से फैटेंगे तो आपकी पकोड़ी एकदम सॉफ्ट बनेगी बहुत जरूरी है अभी ये फूटेगा तो आपकी जैसे आप कहते हैं हमारी पकोड़ी सॉफ्ट हो गई तो इससे सॉफ्ट नहीं होंगी तो अच्छे से फैटना इस तरीके से ये देखें तो ये बहुत जरूरी है हम क्या करते हैं हमने जो आपको ये दिखाया था अपनी कड़ी आप इसके अंदर तियार करेंगे तो इस तरीके से ऐसे जाग आ जाने तक पैटना है इसे भी इसमें डाल देते हैं जितनी हमारी दहीती उससे डबल हम इसमें पानी आइड करेंगे डबल से थोड़ा सा जादा यानि के सो मेली लिटर ही जादा लिया है बस हमने डबल कह सकते हैं अभी आप इसका कलर देखेंगे कड़ी जैसा नहीं है थोड़ा लाइट है जैसे ही ये फीट पर रखेंगे हम इसके कलर बदल जायागा इसके अग्दम परफेक्ट कलर हो गया हमें ये ऐसा ही चाहिए था हमारा फुल फिलेम है बीच में इसको टन करते रहें आते जाते हिलाते रहें हम इसके अंदर वन टेबल इस्पून एंड वन टी स्पून नमक डाल देते हैं आप इसमें जायकी के मताबब दाल सकते हैं नमक डालने के बाद हम इसको अब मीडियम फिलेम कर देते हैं पकने देते हैं इसको कम से कम 10 मिनट इतने हम आपको इसका दिखा देते हैं हमारा च्छोंका तेयार है हमने एक मीडियम साइज की प्याज ली है पंटी स्पुन हमने जीरा लिया है चार से पांस ये रेड चिली ली है उसमें च्छोंके में दिखती हुई बहुत अच्छी लगती है और ये करी लीव ली है करी लीव को धोना बहुत जरूरी है दो के युँ जटक देना भी जरूरी है तो ये हमारा चौंका तयार है हम इसे साइड रख सकते हैं लेकिन हाँ इसके अंदर आप यंग ड्लना चाहते हैं छौंके में ही 57 मैं आप 2 चुटकी 3 चुटकी हंग के अंदर ले सकते हैं हितनी कवान्टेटिय के लें कम है तो कम भी ले सकते हैं जो आप कड़ी कम बना रहे हैं, हाँ थोड़ा सा मेथी दाने भी डालते हैं, बहुत से लोग वो भी आप लेना चाहते हैं, तो वो भी आपका जब जीरा प्राउन हो जाएगा, उसके बाद आपको एड़ करना है, इस तरीके की लाली आ जाए साइडों में, तो समझो आपकी कड़ी पके तियार है, ये देखें इसकी थिकनेस, जबकि ये थोड़ी से ठंडी होने के बाद और ज्यादा गाली होगी, तो बस ये हमें इतनी ही गाली चाहिए थी, अब हम इसे साइड रखते हो, फटा फट बनाते हैं, ये बनाते समय फिर से फैटना है, फुल फिलेन प फिर सिलो ही रहने देना है, सिलो फिलेम है, हम मीडियम कर देते हैं, फटा फट डालते हैं, इसके अंदर अपनी ये पकोड़िया, छोटी-छोटी सी ही डालनी है, बहुत बड़ी आप नहीं डालेंगे, इस तरीके के बीच में सब बबल्स आने को टाइम देना होगा, इस इसे ही ये कड़ी के अंतर जाएंगी, तो और बड़ी हो जाएंगी, तो हम इना सब को पलेट ले पर ये हम ऐसी ही चाहिए थी, अब हम इसको सीधा डाल देते हैं, यही हमारी कड़ी रखी हुई है, सीध डारेक्ट हम कड़ी में ही डालेंगे, पानी वगारा में नहीं डा प्याज का बड़ने के बाद हम ये रैठी ले डालेंगे, प्याज का कलर हम ऐसा ही चाहिए था, हमने सिलो कर दिया है, अपने फिलेम को पोरन ही हम ये करी लेव और लाल मिर्च साथ में डाल दी है, फिलेम को बंद कर देते हैं, करी लीव को पकाना जरूरी है, ताके ये कर करा रहा हो जाएं, बस ये अवाजानी बंद हो गई, ये करा रहा हो गया है, यही हमारी कड़ी रखी लिए साइड में, बस ये हमारा छोंका तियार है, डालते हैं इसको कड़ी के अंदर, ये गया कड़ी के अंदर, कड़ी तियार है, देख सकते हैं, पूरी कड़ी को एक स चावल के साथ खाएं या फिर फुलके के साथ खाएं या फिर ऐसे ही बाउल में करके एक चमच लेके ऐसे ही खाएं लेकिन आप ये जरूर बनाएं हमसे जुड़ें और हमारे इंस्टेग्राम पर जाएं हमारे पेच को फॉलो करें हमसे जुड़ें अल्ला हाफीज